नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HP Amit Education में। पीजीटी कैडर के लिए हमारी ये तीसरा मॉक टेस्ट है। पेपर वन में आपको हम मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवा रहे हैं, साथ में बीएड पोर्शन की क्लासेस भी हमारी चली हैं। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये थर्ड मॉक टेस्ट होगा, इसमें पचास क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और सभी अच्छे क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिलेंगे। आप खुद भी टेस्ट लगा सकते हैं कि आपके पचास में से कितने क्वेश्चन राइट होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट सेक्शन एच पी जी के का है। फर्स्ट क्वेश्चन, गिरी नदी कहाँ से निकलती है? Where does Giri river originate from? Chandnal lake, Kupar Choti, Yamunotri या फिर चूड़धार। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, कुपर चोटी। गिरी नदी डिस्ट्रिक्ट शिमला से निकलती है और इसका जो ओरिजिन है कुपर चोटी से होता है। तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रिवर रहती है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश का जो अभी बजट जारी हुआ है दो हज़ार चौबीस पच्चीस का, इसमें हिमाचल प्रदेश को कब आत्मनिर्भर बनाने का लक्ष्य रखा गया है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार तीस, दो हज़ार बत्तीस या फिर दो हज़ार पैंतीस में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, दो हज़ार बत्तीस तक हिमाचल प्रदेश को आत्मनिर्भर बनाने का लक्ष्य दो हज़ार चौबीस पच्चीस का जो बजट अभी जारी हुआ है उसमें रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवालिक श्रृंखला की चौड़ाई कितने किलोमीटर के बीच मानी जाती है? यहाँ पर आपने विड्थ बतानी है शिवालिक रेंज की। ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है ten kilometre to forty kilometre, seventy five kilometre to hundred kilometre, ten kilometre to sixty kilometre या फिर hundred kilometre to one fifty kilometre. Shivalik range सबसे नीचे वाली रेंज पड़ती है। इसका जो राइट आंसर है वो option A, forty kilometre to sorry ten kilometre to forty kilometre. Shivalik range सबसे नीचे है, उसके ऊपर मिड हिमालय रेंज और उसके ऊपर जो ग्रेट हिमालय रेंज है वो लगती है और सबसे ऊपर ट्रांस हिमालय रेंज हिमाचल प्रदेश में लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा के खड़ामुख के पास कौन सी नदी मिलती है? बुदल नदी, चनेड़ नदी, साल नदी या फिर बैरा नदी। ये सारी ही नदियाँ डिस्ट्रिक्ट चंबा में लगती हैं और सभी जो हैं ये रावी की सहायक नदियाँ हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, बुदल नदी। ऊपर से मणिमहेश नदी आती है, कुकती नदी आती है, हरसर के पास वो मिलती हैं और उनकी जो संयुक्त धारा है वो बुदल कहलाती है और आगे चलकर ये खड़ामुख के पास रावी से मिलती है। तो सारी डिटेल में आपको जो वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप वहाँ से हिमाचल प्रदेश की सभी नदियाँ जो हैं वो क्लियर कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, बुदिल नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतलुज नदी की कुल लंबाई कितनी है? सात सौ बीस किलोमीटर, चौदह सौ अड़तालीस किलोमीटर, चार सौ साठ किलोमीटर या फिर बीस हज़ार किलोमीटर।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है वह ऑप्शन बी चौदह सौ अड़तालीस किलोमीटर। सतलुज नदी का ओरिजिन हिमाचल के बाहर से होता है, फिर हिमाचल प्रदेश में आती है, आगे चलकर ये पंजाब में जाती है, फिर पाकिस्तान में चली जाती है। तो टोटल इसकी लेंथ चौदह सौ अड़तालीस किलोमीटर बनती है। 720 किलोमीटर लेंथ रावी की है और 460 किलोमीटर लेंथ ब्यास नदी की है, टोटल जो भी लेंथ बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धौलाधार श्रृंखला को सतलुज नदी कहाँ पर काटती है? चार ऑप्शन आपको दिए हैं, लारजी के पास, रामपुर के पास, कुल्लू के पास या फिर किन्नौर के पास। धौलाधार श्रृंखला को सतलुज नदी कहाँ पे काटती है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी रामपुर के पास। और धौलाधार श्रृंखला को ब्यास नदी कहाँ पे काटती है? तो वो लारजी के पास, उसका आंसर होना था ऑप्शन ए। तो दोनों ही क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। धौलाधार श्रृंखला को सतलुज नदी रामपुर के पास काटती है, option B. Next question, Maharishi Valmiki Kamgar Yojana के तहत वाल्मीकि समाज को घर बनाने के लिए कितनी सहायता राशि देने की बात बजट 2024-25 में की गई है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन। ऑप्शन चार हैं पाँच लाख, ऑप्शन बी दो लाख, ऑप्शन सी तीन लाख या फिर option D one point five zero lakh. इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी तीन लाख। वाल्मीकि समाज के वह लोग जिनकी सालाना इनकम ढाई लाख से कम है, उनको मकान बनाने के लिए, घर बनाने के लिए जो गवर्नमेंट की तरफ से हेल्प करी जाएगी वो तीन लाख रुपए की होगी। तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Next question, what percentage of Himachal Pradesh fall in trans Himalayas? Trans Himalaya में हिमाचल प्रदेश का कितने प्रतिशत हिस्सा आता है? हिमाचल प्रदेश का सबसे ज़्यादा हिस्सा ट्रांस हिमालय के अंतर्गत ही आता है। शिवालिक रेंज, उसके ऊपर मिड हिमालय रेंज, उसके ऊपर ग्रेट हिमालय रेंज और उसके ऊपर ट्रांस हिमालय रेंज। ट्रांस हिमालय में हिमाचल प्रदेश का लगभग 35% जो एरिया आता है। Most most important question. Next question, Chanshal चोटी की ऊंचाई कितनी है? पैंतालीस सौ बीस मीटर, छत्तीस सौ उनासठ मीटर, forty two hundred thirty metre या फिर उनतालीस सौ सतासठ मीटर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए पैंतालीस सौ बीस मीटर। चांसल चोटी ये डिस्ट्रिक्ट शिमला में पड़ती है और इसकी जो ऊंचाई है वो पैंतालीस सौ बीस मीटर है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल मुसाका खाला किस नदी को कहा जाता है? Which river is called Jal Musaka Khala? Option है पवर नदी, यमुना नदी, बाटा नदी या फिर गिरी नदी। सभी यमुना की सहायक नदियां हैं यहाँ पर। और जल मुसाका खाला जो है ये ऑप्शन सी जो बाटा नदी है उसको बोला जाता है। तो इस क्वेश्चन का right answer option C Bata नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीआई टैग एक्ट कब लागू किया गया? हिमाचल प्रदेश में बहुत सी वस्तुएं जिनको जीआई टैग दिया गया है। ये 99 में जब वो शुरू हुआ था, बट इसे इम्प्लीमेंट 2003 में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी 2023। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश के किस वस्तु को यूरोपियन संघ द्वारा जीआई टैग दिया गया है? यूरोपियन यूनियन द्वारा 2023 में हिमाचल प्रदेश की एक वस्तु को जीआई टैग दिया गया है, वो कौन सी है? कुल्लू की शॉल, कांगड़ा पेंटिंग, कांगड़ा टी या फिर चंबा रुमाल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C Kangra tea. Kangra tea को अप्रैल 2023 में यूरोपियन यूनियन द्वारा अपना जीआई टैग दिया गया है ताकि इसकी जो पहचान है वो वर्ल्ड लेवल पर, लेवल पर बन सके। तो इस क्वेश्चन का right answer option C. Next question, beach camp चोटी किस जिले से संबंधित है? आजकल ये एग्जाम में पूछी जाती है। ऑप्शन है कुल्लू, मंडी, सिरमौर या फिर लाहौल स्पीति। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B Mandi. Mandi district में बीच कैंप ये जो पीक है वो पड़ती है। Next question, what is the water catchment area of Ravi river? Ravi नदी का जल ग्रहण क्षेत्र कितना है? जल ग्रहण क्षेत्र, क्षेत्र क्या होता है? आप यहाँ पे देखें, जो एरिया आपको यहाँ पे बताया गया है जहाँ से जो ट्रिब्यूटरीज, अ, रावी में मिलती हैं उस एरिया को हम, अ, जो है वो जलग्रहण क्षेत्र बोलते हैं। रावी का जलग्रहण क्षेत्र ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। Five hundred, five thousand four hundred fifty one square kilometre Ravi नदी का कैचमेंट एरिया है। ऑप्शन सी बिल्कुल इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश को ग्रीन एनर्जी स्टेट बनाने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? हिमाचल प्रदेश को हरित प्रदेश बनाने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो ये भी बजट 2024-25, अ, का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी 31 मार्च 2026 को हिमाचल प्रदेश को ग्रीन एनर्जी स्टेट बनाने का लक्ष्य रखा गया है। Next question, next question national international affairs रहेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? World Food Agriculture Organisation headquarter is Geneva, Washington DC, Rome या फिर स्विट्जरलैंड। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी रोम। रोम जो कि इटली में है, वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर पड़ता है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र महासभा की स्थापना कब हुई थी? United Nation General Assembly established 1946, 1945, 1944 या फिर 1948। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी 1945। जब यूएनओ की स्थापना हुई थी तो उसी समय इसकी स्थापना भी हुई थी। इसकी 6 ऑफिशियल लैंग्वेज हैं और 2 वर्किंग लैंग्वेज हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 में रेमन मैग्सेसे अवार्ड किन्हें दिया गया है? विनोबा भावे, रवीश कुमार, दलाई लामा या फिर महात्मा गांधी। जो पहले तीन ऑप्शन हैं इन सभी को रेमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया है। विनोबा भावे को 1958 में, रवीश कुमार को नाइनटी, सॉरी, 2019 में और दलाई लामा को 2023 में जो ये अवार्ड दिया गया है। 26 अप्रैल 2023 में उनको ये अवार्ड मिला है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option C, Dalai Lama. Next question, Bharat का शीर्ष इलेक्ट्रॉनिक निर्यातक राज्य कौन सा है? Which is the top electronic exporter state of India? Gujarat, Tamil Nadu, Kerala या फिर कर्नाटका। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, तमिलनाडु। तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट किया जाता है, जो कि टोटल एक्सपोर्ट का 22.8% ओवरऑल सभी डिस्ट्रिक्ट में से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लोबल शतरंज लीग 2023 का खिताब किसने जीता था? Ganga grand masters, Triveni continental kings, SG alpine warrior या फिर स्पार्क गल्फ टाइटन्स। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, Triveni continental kings. Next question, हाल ही में चिखल कालो उत्सव कहाँ मनाया गया? Where Chikhal Kalo festival was celebrated? Goa, Kerala, Telangana या फिर छत्तीसगढ़। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है वो ऑप्शन ए, गोवा। गोवा में ये उत्सव जो है वो मनाया गया है। मिट्टी से संबंधित खेलने का ये उत्सव है और नया खेल जो है ये वहाँ पर शुरू किया गया है, उससे संबंधित जो है ये न्यू फेस्टिवल शुरू किया गया है। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि सम्मान 2023 किसके द्वारा प्रदान किए गए हैं? ये उन लोगों को प्रदान किए गए हैं मोस्टली जो विभिन्न राज्यों के जिला कलेक्टर हैं, साथ ही साथ राज्यों के सचिव हैं, जिनके द्वारा जो लैंड कोड है उसको डिजिटल बनाया गया है। तो ये हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा उनको प्रदान किए गए हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Next question, Veer Savarkar international airport कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में, जयपुर में, पोर्ट ब्लेयर में, अहमदाबाद में। ये भी 2023 में चर्चा में रहा है क्योंकि इसकी जो नई बिल्डिंग बनी है उसका उद्घाटन कॉन्फ्रेंस के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। तो ये पोर्ट ब्लेयर में, पोर्ट ब्लेयर में पड़ता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है।
सेक्शन से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, select the incorrectly spelt word. आपके यहाँ पर फोर ऑप्शंस हैं, तो ध्यान से देखिए और इसमें आप भी अपने आंसर लगा सकते हैं कि कौन सा यहाँ पे वर्ड जो है वो इनकरेक्टली स्पेल्ट है। तो यहाँ पर जो वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, ये इसकी स्पेलिंग्स जो वो गलत हैं, इसको इस तरह से लिखा जाता है।
ठीक है, वॉसिफेरस इसका मीनिंग होता है कि अपनी भावनाओं को जो है वो बिल्कुल जोरदार ढंग से जो है वो व्यक्त करना। ठीक है, अफ्लिक्शन लिखा हुआ तो अफ्लिक्शन का मीनिंग होता है दुख। ठीक है, और जो आपका एपिस्कोपल लिखा हुआ है इसका मीनिंग होता है बिशप का, और आपका जो इनोसियस लिखा हुआ है इसका मीनिंग होता है सीधा साधा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है select the appropriate phrasal verb from the given options to fill the blank space and complete the sentence. तो यहाँ पर लिखा है ten candidates blank for the interview, turned up, turned down, turned over and turned out. तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? देखो आपका जो है ऑप्शन इसका करेक्ट है ऑप्शन ए। ठीक है, turned up, ten candidates turned up for the interview. Turned up का मीनिंग होता है उपस्थित वस्तु। ठीक है, उपस्थित यानी कि, एंड टर्न डाउन का मीनिंग होता है मना करना, एंड टर्न ओवर तो इसका मीनिंग होता है पलटना, एंड टर्न आउट का मीनिंग होता है निकासना। So option is the correct. Next question है, डायरेक्शन दी गई है, the following sentence has been split into four segments, identify the segment that contains the grammatical error. लिखा गया है had you not reach in time we will have lost our lives. तो कौन से पार्ट में इसमें ग्रामेटिकल एरर है? Option A had you, be lost our lives, and option C not reach in time, and option D है बी विल हैव. तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो बिल्कुल डी सही है, बी विल हैव में एरर है। ठीक है, ये आपके टेंसेस रिलेटेड एरर हैं। ठीक है, अब इसके बाद आता है select the most appropriate meaning of the given idiom. तो यहाँ पे आपका बी हार्ड अप, तो बी हार्ड अप होता है कि बहुत कम पैसा होना। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का देखो क्या आएगा right answer, find it very difficult to wake up early, option A, have very little money, option B, unable to calculate, C, have difficulty in climbing stairs. तो इसका क्या आएगा right answer? So option B, have very little money. ठीक है, बहुत कम पैसा होना तो ही इसका अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है direction in the following question, out of the four alternatives choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom phrase. Damocles sword, तो इसका जो है वो क्या आएगा? ऑप्शन ए है a blunt sword, B a closely impending disaster, and option C a sword of Damocles, and option D है डिस्प्यूटेड स्वॉर्ड। तो क्या आएगा इसका right answer? Option B a closely impending disaster. Next question है select the sentence that has a spelling error. आपके पास ये फोर ऑप्शंस है, इसमें आपने मेरे को बताना है यहाँ पर। ठीक है, आपने कमेंट सेक्शन में अपने आंसर्स कर सकते हैं कि कितने आपके क्वेश्चंस में राइट हो रहे हैं हर एक सेक्शन से। तो ऑप्शन ए देखो, बी देखिए, सी देखिए एंड ऑप्शन डी देखिए। आपके हम थोड़ा सा टाइम यहाँ पर देते हैं और लगाइए आंसर। देखिए यहाँ पर कौन से सेंटेंस में जो है वो स्पेलिंग एरर है।
बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो बिल्कुल आपका, अ, राइट आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है। ऑप्शन डी में यहाँ पर बैलेंस में एरर है, ठीक है। बैलेंस की स्पेलिंग की बात करें तो ये होती हैं, तो ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल इनकरेक्ट स्पेलिंग लिखी गई है। Option D is the correct answer. Next question है direction items in this section has a sentence with three underlined parts labelled A, B and C. Read sentences to find out whether there is any error or in any underlined part and indicate your response in the answer sheet, uh, against the corresponding letter, ठीक है, A और B और C. If you find no error, your response should be indicated as D, ठीक है। तो देखो यहाँ पे है she is walking A in the park, B since morning, C and no error D. तो यहाँ पर बताइए कि ए बी सी डी कौन से पार्ट में जो है वो आपका एरर है। तो इस क्वेश्चन में आपका जो है कौन से पार्ट में एरर है, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, शी इज वॉकिंग, क्योंकि सिंस जो वो पा-, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का है तो यहाँ पर, अ, शी इज वॉकिंग में एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है select the most appropriate meaning of the given idiom all eyes. तो यहाँ पर ऑप्शन ए है watching with anger, watching eagerly, watching with no interest and option A not watching at all. तो इस क्वेश्चन का क्या आएगा राइट आंसर, तो इसका आएगा वॉचिंग ईगरली। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the most appropriate antonym of the given word. Deemed, option A construed, B presumed, C disregarded and option D है इन्फर्ड। तो क्या आएगा इसका राइट आंसर, डीम्ड। डीम्ड का मीनिंग होता है माना जाता है। तो आपका जो यहाँ पर कंस्ट्रूड इसका मीनिंग होता है व्यवस्था की गई, और आपका प्रिज्यूम्ड का मीनिंग होता है कि माना जाता है। डिसरिगार्डेड इसका मीनिंग होता है उपेक्षित, एंड इन्फर्ड का मीनिंग क्या होता है निष्कर्ष निकालना। तो क्या आएगा इसका राइट आंसर, अब आपको क्लियरली समझ आ रहा है, option C disregarded. Next question है, आ, ये आपका इंग्लिश सेक्शन से लास्ट क्वेश्चन है, फेमिनिन ऑफ विजार्ड इज। तो देखिए और बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें राइट है। बहुत इजी क्वेश्चन है आपके लिए, लास्ट क्वेश्चन और जैसे इंग्लिश सेक्शन ऑप्शन डी, ठीक है। विजार्ड का फेमिनिन होता है आपका बिच, ठीक है। तो आपका ये थे इंग्लिश सेक्शन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
किस केंद्रीय मंत्रालय ने प्रज्वला चैलेंज लॉन्च किया? Which union ministry launch Prajwala challenge? Options हैं ए आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय, बी ग्रामीण विकास मंत्रालय, सी गृह मंत्रालय, ऑप्शन डी कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय। तो इस क्वेश्चन का जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी ग्रामीण विकास मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत इंटरफेस फॉर मनी यानी कि भीम ऐप किस संस्था ने विकसित किया? Which organisation develop the Bharat interface for money app?
आपके ऑप्शंस हैं A R B I, B N P C I, option C SEBI and option D है नेस्कॉम। तो इस क्वेश्चन का जो है ये जो आपके चार ऑप्शन हैं इनकी फुल फॉर्म जो है वो आप सभी कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो राइट आंसर है option B N P C I. Next question है, विश्व कैंसर दिवस प्रत्येक वर्ष किस महीने मनाया जाता है? World cancer day is celebrated every year on which month? Option A March, B June, C September, option D है फरवरी। तो यहाँ पर जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी फरवरी। ये जो है वो आपका हर साल फोर्थ फेब को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष सिविल लेखा दिवस कब मनाया जाता है? When is civil accounts day celebrated every year? Option A first March, B third March, C fifth of March and option D है सेवन्थ ऑफ मार्च। तो इस क्वेश्चन का जो है वो आपका राइट आंसर है option A first of March. हर वर्ष जो है वो सिविल लेखा दिवस एक मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मोटापा एटलस 2023 में किस क्षेत्र के देशों में मोटापे की दर में सबसे अधिक वृद्धि पाई गई? In the world obesity atlas 2023 countries in which origin region were found to have the highest increase in obesity rates. तो आपके ऑप्शन है ए अफ्रीका और एशिया, बी उत्तरी अमेरिका, सी यूरोप और ऑप्शन डी है अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका। तो आपका जो ये करंट अफेयर सीरीज का जो है सेक्शन का लास्ट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन ए अफ्रीका और Asia is the right answer.
Hindi section से आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। आपका वाक्य है, लगन के साथ अगर परिश्रम को जोड़ दिया जाए तो असंभव कार्य भी संभव हो जाती है। आपके ऑप्शंस हैं, अगर परिश्रम को जोड़ दिया जाए तो, बी संभव हो जाती है, सी असंभव कार्य भी, ऑप्शन डी लगन के साथ। तो इस क्वेश्चन का जो है वो बिल्कुल राइट आंसर है ऑप्शन बी संभव हो जाती है। यहाँ पर आना था संभव हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। नेहा को अपने किए की ब्लैंक मिलेगी, कुल्हाड़ी, गुड़िया, पुरस्कार, सजा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी सजा। नेहा को अपने किए की सजा मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
दिए गए शब्द का विलोम चुने। उत्थान। ऑप्शन आपके पास यहाँ पर है एक गमन, जड़, चलना और पतन। तो इस क्वेश्चन का जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी पतन। उत्थान का विलोम होता है पतन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। आपका शब्द है अमृत, तो ये फोर ऑप्शन है पीयूष, नीर, विष और रस। तो इसका जो है वो क्या आएगा राइट आंसर? अमृत का आएगा पर्यायवाची पीयूष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध बर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो अलग अलग प्रकार से ये सर्वभक्षी लिखा गया है, तो किस तरह से लिखा जाता है आपका? तो ऑप्शन यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट है, सर्वभक्षी बिल्कुल इस तरह से लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। ऑप्शन ए बिना प्रयास के कीमती वस्तु मिल जाना, बी सफल होना, सी अयोग्य होना, डी प्रयास से कीमती वस्तु मिलना। तो इस क्वेश्चन का जो है वो राइट आंसर है बिना प्रयास के कीमती वस्तु मिल जाना अंधेर के हाथ बटेर लगने मुहावरे का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। वाक्य है, दुविधा आत्मविश्वास को सबसे बड़ी शत्रु है क्योंकि दुविधा एकाग्रता को नष्ट कर देती है। तो इसमें बताना है आपने कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। दुविधा आत्मविश्वास की सबसे बड़ा शत्रु है, दुविधा आत्मविश्वास की सबसे बड़ी शत्रु है, दुविधा आत्मविश्वास का सबसे बड़ा शत्रु है और दुविधा आत्मविश्वास के सबसे बड़ी शत्रु है। तो यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है दुविधा आत्मविश्वास की सबसे बड़ी शत्रु है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए जो देखने योग्य हो। ऑप्शन ए दर्शनीय, बी शोभनीय, सी प्रशंसनीय, ऑप्शन डी रमणीय। तो जो देखने योग्य उसे कहते हैं option A is the correct answer, दर्शनीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए। आपका वाक्यांश है यहाँ पर रात में घूमने वाला। तो रात में घूमने वाले को क्या कहते हैं? दिनचर, निशाचर, शनिचर और खगचर। तो आपका जो इसमें राइट आंसर ऑप्शन बी निशाचर, रात में घूमने वाले को निशाचर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी की आदि जननी है। Option A Prakrit, B Pali, C Apabhramsh और ऑप्शन डी है संस्कृत। तो इसका जो है वो क्या है राइट आंसर? हिंदी की आदि जननी जो है वो कौन है? ऑप्शन डी संस्कृत। तो ये थे हिंदी सेक्शन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।